ओम नमः शिवाय। आज मैं आपको Pashupati vrat के बारे में संपूर्ण जानकारी देने वाली हूँ और इसमें एक शहद के द्वारा किए जाने वाला उपाय भी मैं आपको बताऊंगी, जिससे आपके सारे बिगड़े हुए काम बनेंगे, आपकी सारी मनोकामना पूरी होगी। आप जब भी Pashupati vrat रखें तो इसमें किसी भी सोमवार को आप शिवलिंग पे शहद अर्पित करिए। इस शहद को आपको जो शिवलिंग की पुत्री अशोक सुंदरी के नाम से जाना जाता है, जो बीच में लाइन होती है, उनको शहद अर्पित करिए। अपने पशुपति भगवान से मनोकामना मांगिए, जो आप काम बनाने जा रहे हैं उसके लिए मनोकामना बोलिए और इस शहद को फिर से उठाकर रख लीजिए। और जब भी आप किसी काम के लिए जाएं जो नहीं बन रहा है तो ये शहद आप चख कर जाइए, आपके पशुपति भगवान सारी मनोकामना पूरी करेंगे। इस व्रत में मैं आपको सारी संपूर्ण विधि भी बताऊंगी। आप लोग के मन में बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, उसका भी मैं जवाब देना चाहूँगी इस वीडियो के माध्यम से। इसमें कैसे ये व्रत किया जाता है, इसकी संपूर्ण विधि क्या है। जैसे कि आप सभी को जानकारी है कि ये पांच सोमवार किए जाते हैं ये व्रत। इसके लिए हमें दोनों टाइम मंदिर जाना होता है, इसको आप घर पे नहीं कर सकते हैं। इससे हमें एक थाली लेनी है, इसमें जैसा भी आ, हम अभिषेक के लिए सामग्री लेते हैं, जो भी हमारे घर में उपलब्ध है वो हम सारी सामग्री लेंगे, जैसे दूध दूध, दही, पंचामृत जो हम बनाकर शंकर जी का स्नान करते हैं, कराते हैं, उस तरीके से हम लें सारे। इसमें धूप, घी, बत्ती, ये हल्दी कुमकुम और जो पुष्प आदि हम अर्पित करें, ये मौरी वस्त्र के रूप में और इत्र, जो भी सामग्री आपके घर उपलब्ध है वो आप इस सामग्री को अपने शंकर जी को स्नान कराने के लिए और सुबह का अभिषेक के लिए मंदिर ज़रूर जाइए। और वहाँ से आने के बाद आप शाम की सामग्री, जैसे कि इसमें नियम है कि आप छः दिए ले जाके रखिए और प्रसाद में आप जो बना सकते हैं, मीठे में व्रत का बनाइए, जैसे कि खीर, सिंगाड़े का हलवा, आलू का हलवा, जो भी गाजर का, जो भी हम व्रत में खाते हैं वो बनाइए और उसके तीन भाग करके शंकर जी को ले जाइए। दो भाग वहीं अर्पित करने हैं और एक भाग आपको स्वयं खाना है और दिए वहीं पे प्रज्वलित करना है शंकर जी के। और एक दिया हमें अपने साथ लेके आना है और उसको अपने घर के दाहिने साइड में जलाकर रखना है। इसके ही साथ मैं आप लोगों से इसकी उद्यापन विधि भी शेयर करना चाहूँगी कि कैसे इसका उद्यापन किया जाता है। इसमें पाँचवें सोमवार को उद्यापन होता है। इसमें 108 बेलपत्र और जो सीधे में सामान जो हम खाने का पंडित जी को अर्पित करते हैं वो सारा हमें देना है। इसमें सब्जी और दाल, चावल, आटा, कुछ मसाले और नारियल इसमें मौली लपेट के। बेलपत्र हमें 108 लेने हैं, जो मैंने एक दिन पहले इसमें लिए थे। इसे शंकर जी को अर्पित करना है। ये व्रत आप ज़रूर करिए, आपकी कुछ मनोकामना हो। इसको मैं फिर से बताना चाहती हूँ, अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न हो कि शहद कैसे अर्पित करना है, ये जो बीच की लाइन है इसमें अर्पित करें अपने व्रत। इसमें इस व्रत में कई लोगों का पूछना होता है कि हम खाने में क्या खाएं, तो इसमें बिना नमक का व्रत का कुछ भी खा सकते हैं। और कई लोगों को कई लोगों के और भी कुछ क्वेश्चंस हैं तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं। आइए हम सब मिलकर प्रार्थना करते हैं पशुपति भगवान से कि इस कोरोना महामारी से सबकी रक्षा करें। ये जो हम थर्ड वेव के बारे में सुन रहे हैं उससे सारे लोगों की रक्षा करें और सबकी मनोकामना पूरी हो। ओम नमः शिवाय।